Hello friends, welcome back to my channel facts and me in hindi और मैं बड़ा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो फ्रेंड, प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी कि पॉलिप्स क्यों हो जाते हैं, यानी नाक की हड्डी क्यों बढ़ जाती है, नाक में मांस क्यों बढ़ जाता है। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस मांस को बढ़ने से आप कैसे रोक सकते हैं। कुछ तरीके हैं जिनसे आप आ, जो पॉलिप्स आपकी नाक के अंदर बन जाते हैं उनको बढ़ने से रोक सकते हैं। तो पॉलिप्स क्या होते हैं, एक तरह की सूजन होती है जो हमारी मेम्ब्रेन में हो जाती है, जैसे मसूड़े में हो जाती है, पाइल्स में हो जाती है, उसी तरह नाक में हो जाती है और ये पॉलिप्स बन जाते हैं जिससे सांस लेने में तकलीफ होती है। तो इनको रोकने के लिए हम घरेलू तौर पर कुछ काम कर सकते हैं, वो क्या है और इनको बढ़ने से रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए। अगर आपने सर्जरी कराई है तो उसके बाद भी आपको इन चीज़ों को फॉलो करना है। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको रोकने के लिए सबसे जो मेन रीजन होता है वो है एलर्जी या अस्थमा। एलर्जी या अस्थमा से बचाव ज़रूरी होता है, जो कि डॉक्टर भी कहते हैं। यदि आपको बार बार एलर्जी की समस्या है, बार बार छींकें आती है, पानी आती है, या फिर आपको अस्थमा की समस्या है तो इसे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपको एलर्जी या अस्थमा है तो फिर आपको जो डॉक्टर सलाह देते हैं दवाइयों की, वो आपको लेना चाहिए। एलर्जी टेस्ट भी करा सकते हैं ताकि आपको कौन सी चीज़ से एलर्जी ये आपको पता हो। दूसरी चीज़ होती है नाक को उत्तेजित करने से बचना चाहिए। कई लोगों को ऐसी खुशबू, सूजन, धूल वगैरह से एलर्जी होती है तो जिसकी वजह से नाक में जलन, संक्रमण या सूजन आ जाती है, जिससे कि जो आपकी श्लेष्मा झिल्ली है वो फूल जाती है और उसमें पॉलिप्स बन जाते हैं। तो कई खुशबू होती हैं, एलर्जिक पदार्थ होते हैं, तंबाकू, धुआं, केमिकल्स, धूल या फिर नमी या कचरा, किसी भी चीज़ से ही हो सकता है। तो ऐसी चीज़ों से अगर आपको एलर्जी है तो उससे बचना है। नेक्स्ट जो चीज़ है वो है अपना स्वास्थ्य को अच्छा बनाए रखना, अपने हाथों को अच्छी तरह से धोना है, नियमित रूप से एंटीबैक्टीरियल चीज़ें यूज़ करें, एंटी फंगल चीज़ें जो वो यूज़ करनी है ताकि आपके नाक में किसी तरह की इन्फेक्शन ना हो, साइनस ना हो, सूजन ना हो, लालिमा, जलन, दर्द आदि पैदा होते हैं और ये आपके साइनस को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है अपने घर का वातावरण का ज़रूर ध्यान रखें। घर में अगर आपको नमी रहती है तो ऐसे में बैक्टीरियल, फंगल इन्फेक्शन बढ़ने के चांस हो जाते हैं। नमी के कारण से nasal polyps बनने की आशंका ज़्यादा रहती है, नाक में बहुत तरह की एलर्जियाँ हो जाती हैं। तो घर के अंदर की हवा जो है अक्सर शुष्क हो जाती है, जिससे कि आपको नमी बनाए रखने के लिए ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि आपके नाक की जो नली है उसमें भी नमी को पैदा करता है और इससे आपके जो क्रैक्स होते हैं, ब्लड आने लगता है, इन सभी चीज़ों से आपको आराम मिलता है। साथ ही नाक में आपको जो बलगम बनता है वो भी आसानी से बाहर निकल जाता है। तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है नेजल रिंग या नेजल लेवेज का इस्तेमाल करना। नाक और श्वसन मार्गों को धोने के लिए नमक के पानी या सलाइन स्प्रे जो बाज़ार में भी मिलते हैं, नेजल लेवेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मदद से साइनस और नाक में जो बलगम होता है वो आसानी से निकल जाता है। नाक व साइनस के अंदर एलर्जिक पदार्थ अगर होते हैं तो वो भी निकल जाते हैं। इसे आप मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं या फिर जल नेति करके भी आप इसे कर सकते हैं। यदि आपको नाक धोने के लिए खुद ही घर पर बनाना चाहें तो इसे आप बना सकते हैं। इसके लिए आपको अच्छा पानी लेना है, आप उबाल कर ठंडा करके पानी ले सकते हैं। इस तो नेजल पोलिप्स की रोकथाम कई तरीक़ों से की जा सकती है। आप एलर्जी को नियंत्रण कर सकते हैं, आपके आसपास का जो वातावरण है उसको नियंत्रित कर सकते हैं और एक डेसिसेंसिटाइजर का उपयोग किया जा सकता है जो कि आपके नाक में उत्तेजना को अवरुद्ध करता है, या एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाएं हैं, कुछ स्टेरॉयड है, कुछ नेजल स्प्रे हैं, ल्यूकोट्रियन इनहिबिटर होता है वो भी लिया जा सकता है। इसके नेजल स्प्रे, एंटी एलर्जिक दवाएं और सॉल्ट वॉश से भी आपकी नाक की सूजन को कम किया जा सकता है, जिससे कि नाक का जो मांस है बढ़ने से रोकने में मदद मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ तरीके हैं जैसे आपकी सर्जरी भी हो गई है तो भी आप इनको कर सकते हैं। सर्जरी में आपको पॉलीपेक्टॉमी की जाती है, जो कि एक छोटी सी नाक में ट्यूब होती है, डिवाइस होती है, इसमें कैमरा लगा होता है। इसको डालकर पेशेंट की श्लेष्मा में देखा जाता है कि कितने पॉलिप्स हैं और उनको कट करके बाहर निकाल दिया जाता है। इसको डॉक्टर एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी कहते हैं और ये एक कैमरा हो की पतली सी नली होती है, आपको सर्जरी की जाती है और ये देखा जाता है कि कहाँ कहाँ पर आपके पॉलिप्स हैं और इन साइनस के जो कैविटी हैं अगर वो बढ़ गई हैं तो उनको भी हटा दिया जाता है। तो ये एक छोटी सी सर्जरी होती है करते हैं अगर आपको ये सभी चीज़ों से फ़ायदा नहीं मिलता है। और डॉक्टर कुछ आपको प्रिकॉशन दे सकते हैं, जैसे सर्जरी के बाद आपको नाक ज़ोर से नहीं छिड़कना है, पॉलिप्स और सर्जरी के बाद कई बार पॉलिप्स दोबारा आ सकते हैं, तो इन सभी चीज़ों को आपको फॉलो करने के लिए बोला जा सकता है।
ये।
थी आपने जानकारी जो कि आपको बताती है कि अगर आपने सर्जरी करा ली है फिर भी और नहीं कराई है और आपको nasal polyps हैं तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान देना है। जिस अगर आप इन चीज़ों को ध्यान देते हैं तो आपको भविष्य में दोबारा होने की संभावना ख़त्म हो जाती है और यदि आपकी शुरुआती तौर पर है तो वो बढ़ेगी नहीं। तो I hope video आपको पसंद आई है।